Om Shanti everyone.
Om Shanti. Om Shanti.
Om Shanti. Good morning Pritesh भाई। Good evening everyone. Actor, character और ड्रामा, है ना। ज्ञान होते हुए भी कई बार हमारे जीवन में ऐसे प्रश्न आते हैं, मेरे साथ ही क्यों, मुझे ही क्यों सहना है, मैं ही क्यों करूं। तो ऐसे प्रश्न जब हमारे, हमें स्वयं के विषय की स्पष्टता न हो, ड्रामा की स्पष्टता न हो, तो ऐसे प्रश्न हमें स्वयं की वास्तविकता से दूर लेकर जाते हैं। तो भाई जी हमें अपनी वास्तविकता की ओर लेकर जाएंगे। वेलकम अगेन प्रीतेश भाई। ओम शांति।
Om Shanti. Thank you sister, thank you Baba. Okay, so आज का जो विषय है uh, वो है actor, character and drama. So वैसे देखा जाए तो uh, बाबा के जो ज्ञान में है तीन सब्जेक्ट होते हैं, एक है आत्मा का, परमात्मा का और तीसरा है ड्रामा का। तो आत्मा और परमात्मा का जो सब्जेक्ट है वो हर एक आत्मा जल्दी से समझ लेती है, मतलब उनको अनुभव हो जाता है। लेकिन जो ड्रामा का विषय है उसमें कहीं ना कहीं जैसे हम समझते हैं अभी भी इतना जानते हुए कि वो डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, क्योंकि ये बात ऐसी है कि अगर हम ड्रामा का सब्जेक्ट समझ ले अच्छी तरह से तो कोई प्रश्न ही नहीं उठ सकता। और अगर हम गौर से देखें मुरलियों में, हर रोज की मुरली में आप कहीं ना कहीं देखेंगे तो बाबा आ, आ, पार्ट शब्द यूज करते हैं, हर एक का पार्ट है, कभी-कभी Actor शब्द यूज करते हैं, ड्रामा शब्द यूज करते हैं, बना बनाया है। ऐसे हर रोज की मुरली में अगर गौर से देखें तो ड्रामा के आधार पर कुछ न कुछ पॉइंट जरूर होती है। और अनुभव ये कहता है कि वहीं पर हम फेल होते हैं, और क्यों फेल होते हैं वो आज हम देखेंगे। तो आज हम दो तीन चीजें सीखेंगे। एक तो ड्रामा अर्थात क्या, वैसे तो पता है सबको, लेकिन स्थूल ड्रामा कैसे कार्य करता है, क्योंकि अगर हमें वर्ल्ड ड्रामा समझना है तो हमें स्थूल ड्रामा के बारे में थोड़ा ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा। तो आज हम उसके ऊपर भी थोड़ा समझेंगे। तो जैसे कि पूरा जो वर्ल्ड है, बाबा कहता है कि ये पूरा ड्रामा चल रहा है, तो कितने एक्टर्स है? एट बिलियन एक्टर्स है। और ये, ये परिवार ऐसा है जिसको ज्ञान है कि नहीं है, सभी Actor ही है, राइट? जरूरी नहीं है कि ज्ञान है तो ही Actor है। तो एट बिलियन एक्टर्स है, ये एक ही परिवार ऐसा है आत्माओं का जिसमें सभी Actor है। स्थूल में अगर देखेंगे तो अ, अ, एक परिवार होगा तो उसमें एक Actor होगा तो एक बिजनेसमैन होगा, लेकिन ये परिवार ऐसा है कि सभी Actor है।
तो अगर आ, हम आ, समझते हैं कि ये पूरा वर्ल्ड ड्रामा चल रहा है, अगर आप गौर से देखें जो चित्र है हमारा वर्ल्ड ड्रामा व्हील का, तो ऊपर लिखा है वर्ल्ड ड्रामा और नीचे लिखा है हुबहू रिपीट होता है। तो क्या सच में अगर ड्रामा चल रहा है तो हमें किसी भी प्रकार की चिंता हो सकती है? तो सच में अगर ड्रामा चल रहा है तो सच में चिंता हो ही नहीं सकती, फिर भी हमें होती है। इसका मतलब क्या, वो हम आज समझेंगे। तो शेक्सपियर ने कहा है कि even before the Baba's knowledge he said all the world is a stage and all the man and women merely are players, जो हम कहते हैं Actors है। They have their exit and their entrances. माना एग्जिट एंड एंट्रेंस माना जन्म माना क्या, जन्म होता है माना एंट्री, और मृत्यु माना exit. They have their exit and their entrances and one man in, in his time plays many parts, जिसको हम कहते हैं 84 बर्थ, 84 पार्ट्स। ओके, अभी आपको एक चित्र दिखाया जा रहा है। तो आप देखो इस, इसमें ड्रामा का एक पर्दा दिखाया है, बीच में आदमी जैसे चित्र है। तो अगर आपको पूछा जाए कि ये जो दिखाया है, जहां एरो दिखाया है, उसको आप क्या कहेंगे? ये जो चित्र दिखाया है उसमें तीन जैसे ह्यूमन बीइंग्स जैसे दिखाए हैं, तो उसको आप क्या कहेंगे ड्रामा के अंदर? कोई बताएगा? Feel free to answer. आपका अनम्यूट।
यस, अनम्यूट किया है।
मुख्य actor.
हाँ, मुख्य Actor, ओके फाइन। और कोई answer?
Hero.
Center of the stage.
We are detached observer.
हम
There can be observer also.
Okay, अभी चित्र में जो दिखाई दे रहा है उसको हम क्या बोलेंगे?
Head of the house.
एक तो Actor बोला, मुख्य Actor, फिर डिटेच्ड ऑब्जर्वर और
Hero, hero actor.
Head of the house.
hero actor, okay okay, head of the house, okay,
Center, center of the stage.
Character.
Centre of the stage. तो एक्चुअली देखो, हम सबको पता है ना, ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग में एक चीज है कि दो चीज है? दो चीज है ना, ह्यूमन प्लस बीइंग। तो एक्चुअली जो यहाँ पर चित्र दिखाया है ना, उसमें मतलब समझने के लिए है, <clears throat> जो जो शरीरधारी है ना उसको हम Character कहेंगे, <clears throat> उसको Actor नहीं कह सकते, समझे ना? जब भी हमने शरीर धारण किया तो हम पार्ट प्ले करते हैं, तो माना उस समय हम कोई Character का रोल प्ले करते हैं, जैसे कि हम सबका नाम दिया हुआ है, जैसे प्रीतेश है, तो ये प्रीतेश जो है ना वो Actor नहीं है, प्रीतेश तो शरीर का नाम है ना।
वो Character का नाम है, ताकि दूसरे लोग समझ सके। तो एक्चुअली यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है वो है Character, और नेक्स्ट चित्र में अगर आप देखेंगे तो स्टार दिखाया है, पॉइंट ऑफ लाइट, जो अब बाबा कहते हैं ना कि हम पॉइंट ऑफ लाइट है। तो एक्चुअली समझना कैसे है कि Actor एक है, वो आत्मा है, आत्मा स्टार है, पॉइंट ऑफ लाइट है, और ये जो आत्मा स्टार है वो इनविजिबल है। इसलिए जो पहला चित्र था, क्योंकि उसमें इनविजिबल था इसलिए हम शायद बोल नहीं पाए। और किसी को भी आप ये प्रश्न पूछेंगे ना तो उनका पहला आंसर यही होगा कि ये कौन है, तो बोलेंगे Actor है। तो जो शरीर दिखता है ना, Character जो दिखता है ना, वो Character ही है, लेकिन उसके अंदर एक इनविजिबल Actor है जिसको हम आत्मा कहते हैं। तो आत्मा अर्थात क्या, जिसे अभी हम बोल रहे हैं, तो अभी बोलते बोलते बाबा कहते हैं ना मनसा वाचा कर्मणा, तो आ, बोलते बोलते हमें अनुभव करना है कि ये आत्मा Actor, मैं प्रीतेश नहीं हूं, समझे? अगर हमारा नाम की ही पहचान होती तो हमेशा के लिए नाम ही रहता, लेकिन नाम हमारी सच्ची पहचान नहीं है। तो ये क्लियर हुआ कि हम कहते हैं ना ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग माना ह्यूमन माना बॉडी Character, बीइंग माना Actor. तो ये जो Actor है वो ड्रामा में एंटर होता है, शरीर धारण करता है, अपना पार्ट बजाता है। तो ये जो प्रीतेश है, फिर हर एक का आपका नाम है, वो पार्ट है, वो पार्ट है, ठीक है। तो ये हुआ क्लैरिटी, सेपरेशन। ये हमें बाबा अगर आप मुरली में देखो ना तो बार बार सेपरेट करते हैं दो चीजों को। तो जब भी हम कहते हैं ना अशरीरी, बॉडीलेस, बॉडी माना सिर्फ बॉडी की तरह नहीं देखो, उसको पार्ट की तरह देखना। बॉडीलेस माना पार्टलेस स्टेज। तो जब भी हम इस धरा पर पहली बार आते हैं तो हमारी मेमोरी में इस दुनिया का कोई अनुभव नहीं होता है। वो, वो जो स्टेज है उसको बॉडीलेस कहेंगे, माना पार्ट प्रभाव नहीं होता है Actor के ऊपर, Actor की मेमोरी में, ठीक है। तो ये हुआ सिंपल बेसिक अंडरस्टैंडिंग कि एक्चुअली हम एक सोल है, इनविजिबल Actor है, ड्रामा के अंदर Actor है। तो ड्रामा है नीचे के ऊपर, ड्रामा कहाँ चल रहा है आप बोलिए, जिसको भी बोलना
नी-
नीचे
है।
नीचे नीचे चल रहा है, नीचे
नीचे नीचे चल रहा है।
नीचे चल रहा है, है ना? आ, और Actor, हाँ Actor कहाँ से आए हैं?
ऊपर से।
ऊपर से।
ऊपर से। ये हमें पूरा दिन में याद रहना चाहिए कि हम ऊपर से आए हैं और यहाँ सिर्फ और सिर्फ पार्ट बजाने आए हैं, ठीक है। अच्छा, अभी आगे का पॉइंट लेते हैं। तो ये जो डायग्राम है उसमें ये दिखाया है, अगर आप ध्यान से देखें तो एक ब्लू कलर का लाइन है, उसके ऊपर स्टार है, माना वो सोल वर्ल्ड है, ऐसे समझो आप।
तो हम सभी ये सुनते सुनते भी अनुभव कर सकते हैं कि आत्मा जो है वो एक इनविजिबल स्टार है। इनविजिबल वो तो समझने के लिए है, वैसे तो दिखती नहीं है। तो वैसे तो इनविजिबल स्टार है, इनविजिबल एनर्जी है, एक्चुअली एनर्जी कभी दिखती नहीं है, लेकिन ये समझाने के लिए हमने फिजिकल स्टार दिखाया है। तो हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है कि इनविजिबल एनर्जी है हम, और एनर्जी के बारे में क्या कहते हैं, देखो बाबा क्या कहते हैं, पहला लेसन हमेशा पक्का करो। पहला लेसन माना इनविजिबल स्टार, तो हम एक एनर्जी है। एनर्जी का एक लॉ है, थर्मोडायनेमिक्स का थर्ड लॉ है, क्या है कोई बताएगा?
Uh, high concentration of energy flows towards the low concentration of energy.
हाँ,
And energy never dies, it only changes form.
yes, and yes, so energy can not be created, energy can not be created, and since yeah since it cannot be created, it cannot be destroyed.
Transform, nor be destroyed. Created or destroyed.
Very important. ठीक है, तो बॉडी जो है वो टेम्पररी है, वो क्रिएट करते हैं, तो इसलिए उसका डिस्ट्रक्शन होता है। तो सबसे पहली पॉइंट कि मैं आत्मा कौन सी आत्मा हूं, मैं एक एनर्जी हूं। जब तक ये अनुभव में नहीं आएगा तो हमें कहीं ना कहीं डर लगेगा। एक बार अनुभव हो गया कि मैं एक एनर्जी हूं, Actor तो है लेकिन कौन सा Actor, एनर्जी वाला Actor है। और क्योंकि energy can not be created, can not be destroyed, इसलिए कहते हैं आत्मा अमर है। और इटरनल, इटरनल शब्द यूज करते हैं। इटरनल माना जिसका कोई एंड नहीं है। तो हम सभी आत्माएं, आ, हम सभी आत्माएं अभी फॉर एग्जाम्पल जूम में अभी पार्ट प्ले कर रहे हैं, जैसे मेरा सुनाने का पार्ट है, आपका सुनने का पार्ट है, समझने का पार्ट है, ओके। लेकिन साथ साथ हमें ये अनुभव करना है ये सिर्फ पार्ट प्ले कर रहे हैं, हम जो है वो एक अलग दुनिया से आए हैं एज ए गेस्ट। तो ये आत्मा एंटर होती है ड्रामा के अंदर, और जब हम ड्रामा में पार्ट प्ले करते हैं, अगर हमें याद रहेगा जो येलो कलर का एरो है कि एग्जिट हंड्रेड परसेंट है। हाँ? आपके शहर में कोई ऐसा है जो कहता है कि मैं परमानेंट यहाँ रहने वाला हूं? कोई नहीं ना, क्योंकि एग्जिट हंड्रेड परसेंट है, राइट? एग्जिट हंड्रेड परसेंट है। तो जब बाबा हमें कुछ कुछ युक्ति देते हैं पुरुषार्थ में, क्या युक्ति देते हैं? अपने को मेहमान समझो। हम सच में मेहमान है। अगर मेहमान है तो मेहमान की विशेषता क्या होगी ड्रामा के अंदर? उनको मैं और मेरा नहीं होगा, मैं और मेरापन नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, तो ये हुआ एग्जाम्पल कि आत्मा आती है और जाती है। बाबा कभी कभी कहते हैं ये खेल है आने जाने का, बस और कुछ नहीं।
अच्छा, तो अभी एक एग्जाम्पल लेते हैं अ, समझने के लिए, और फिर आगे हम ड्रामा के ऊपर थोड़ा और डिटेल में समझेंगे, ठीक है। अभी मान लो अ, अ, एक Actor का, अ, जैसे इंडियन Actor का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो कि अमिताभ बच्चन है, हाँ, वो फिजिकल Actor है। अमिताभ बच्चन एलिफेंट का रोल प्ले कर रहा है। हम्म, आप चाहे तो लिख सकते हैं क्योंकि ये बहुत बेसिक फाउंडेशन है जो हम डिस्कस कर रहे हैं, और इससे बहुत सारे प्रश्न आप बाद में भी अपने आप, अ, आपको उसका जवाब मिलेगा, कोई भी प्रश्न का जवाब। तो हम Actor का एग्जाम्पल लेते हैं। अमिताभ बच्चन एक Actor है और एलिफेंट का वो रोल प्ले कर रहा है, हम्म, एलिफेंट का। और अ, दूसरा कोई लो, कोई बताएगा, कोई और एक एक्ट्रेस का नाम लो,
अनुपम खेर।
कोई भी, हाँ, एक्ट्रेस का, कोई एक्ट्रेस का।
जया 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 भादुरी।
हेमा मालिनी।
हेमा मालिनी।
ओके, जया भादुरी, चलो, okay, Very good.
Malini.
Okay, so अभी जया भादुरी एक एक्ट्रेस है और वो अ, कैमल का रोल प्ले कर रही है। हम्म, ये लिखना है तो लिख लेना क्योंकि इसी के आधार पर हमारा पूरा सेशन है आगे। अ, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, अ, अमिताभ बच्चन Actor है और वो एलिफेंट का रोल प्ले कर रहा है, और अ, जया भादुरी है वो कैमल का रोल प्ले कर रही है, ठीक है। अभी ये स्थूल अ, फिल्म का, स्थूल ड्रामा का एग्जाम्पल दे रहे हैं। अभी अ, आप सुनते सुनते जवाब देते जाना अगर आप चाहे तो। अभी अमिताभ बच्चन जो है वो हर रोज शूटिंग के लिए अ, स्कूल में अ, अथवा तो अ, जहाँ पर शूटिंग होती है उस जगह पर जाता है। दोनों अमिताभ बच्चन और जया भादुरी दोनों शूटिंग की जगह पर, मान लो कि स्कूल में शूटिंग चल रही है तो शूटिंग की जगह पर वो जाते हैं एक घंटा, हर हर रोज एक घंटा वो एक्टिंग करके, एलिफेंट और कैमल की एक्टिंग करके वापस आ जाते हैं, ठीक है। ये क्लियर हुआ? अभी आप ये बताइए, ये जो अमिताभ बच्चन जब स्टेज पे है तो उनकी स्मृति में क्या होगा? जब वो स्टेज पे एलिफेंट का रोल प्ले कर रहे हैं तो उनकी स्मृति में क्या होगा?
वो एलिफेंट होगा, ही is elephant.
आ, हाँ हाँ, तो क्या उनकी स्मृति में ये होगा कि वो एलिफेंट है, कि उनकी स्मृति में ये होगा कि वो अमिताभ बच्चन है अभी एलिफेंट का रोल प्ले कर रहा है?
ये वो है। हाँ। नहीं, वो
एलिफेंट।
एलिफेंट होगा वो तो उस, उस, उस स्मृति
या
नहीं, अप, अपने अपनी उसकी स्मृति में आप सोचो ना, अमिताभ बच्चन एक घंटे के लिए एक्टिंग करने जा रहा है तो उसकी मेमोरी में क्या होगा?
में।
मेमोरी माना जो बैकग्राउंड में होती है।
अमिताभ। अमिताभ।
एलिफेंट का रोल प्ले
तो वो
ऑल
कर
का पार्ट बजा।
अबाउट
रहे हैं,
हाँ, तो उसकी मेमोरी जैसे, ओके, एक एग्जांपल लेते हैं।
कैमल का रोल प्ले कर रहे हैं।
सपोज आपको अभी मैं पूछ, किसी को पूछूँ, कोई आपको पूछे रास्ते में आप कहाँ रहते हो, तो आपकी मेमोरी में क्या होता है?
नो नो एलिफेंट।
कोई पूछे या ना पूछे, आपकी मेमोरी में क्या होता है?
घर का एड्रेस।
घर का एड्रेस होता है ना, उसको स्मृति कहते हैं।
उसको स्मृति कहते हैं। कोई आपको पूछे या ना पूछे, आपके बैकग्राउंड में आंसर क्या रहता है? मैं इंडिया का हूँ, मैं अमेरिका का हूँ, ऐसे होता है, ठीक है। तो ऐसे ही जब अमिताभ बच्चन एक्टिंग कर रहा है एलिफेंट की, तो उसकी स्मृति में क्या होता है? कोई उसे पूछता नहीं है एलिफेंट की एक्टिंग कर रहा है तब, लेकिन उसकी स्मृति में क्या होता है? उसका अपना घर है, उसका अपना घर है जहाँ से वो आया है, उसकी अपनी फैमिली है जहाँ से वो मतलब यहाँ आता है।
एलिफ
और जब शूटिंग खत्म होती है तो उसकी बुद्धि कहाँ जाएगी?
घर पर।
घर पे। तो ये है शुरुआत की स्थिति कि कोई भी Actor होता है, जब वो Character बनता है तो उसकी जो बैकग्राउंड स्मृति है ना, उसमें कभी भी ऐसा नहीं होता कि मैं एलिफेंट हूं, ठीक है, कभी भी ऐसा नहीं होता। और जब तक ये स्मृति बनी रहती है तब तक वो Actor फ्री रहता है। तब तक वो Actor कैसा रहता है? फ्री रहता है, क्योंकि पार्ट है ना। अभी आप बताओ, पार्ट जो प्ले करेगा एलिफेंट का, और जया भादुरी है वो कैमल का रोल प्ले करेगी, वो किसके आधार पर प्ले करेगी?
ड्रामा के अनुसार
उसका आधार क्या है? स्क्रिप्ट। उसका आधार क्या है? स्क्रिप्ट।
स्क्रिप्ट।
दूसरा, स्क्रिप्ट कौन बताएगा? डायरेक्टर, ठीक है। मतलब जब भी Actor स्टेज के ऊपर जाता है उसके बाद उनको अपनी बुद्धि नहीं लड़ानी है, वो डायरेक्टर की बुद्धि के आधार पर एक्टिंग करेंगे, ठीक है। मतलब एलिफेंट को, मान लो कि एलिफेंट को आज रोना है, रोने का पार्ट है, और कैमल को वो रो रहा है, उसको समझाने का पार्ट है। और मान लो कि आप ऑडियंस में बैठे हैं, अभी ये एक्चुअली आपको क्लियरली पता है ये क्या चल रहा है, ड्रामा। तो एलिफेंट जब रोएगा तो आपको क्या लगेगा? आप, आपको आपकी इमोशंस कैसी होगी? क्योंकि आप साक्षी होकर देख रहे हैं ना, ये तो क्या चल रहा है,
ड्रामा।
ड्रामा चल रहा है। मतलब जो एक्टिंग कर रहा है वो लग रहा है बहुत ही रियल, वहीं पर हम फंस जाते हैं। वो जो रो रहा है, हाथी जो रो रहा है और फिर कैमल उसे समझा रहा है, लगता है बहुत रियल। तो कभी-कभी हमारी इमोशंस वो जो ड्रामा है ना उसके ऊपर बेस हो जाती है, हम ड्रामा को रियल समझ लेते हैं, समझे ना? तो मतलब पॉइंट क्या है, पॉइंट क्या है कि जो भी कुछ हम शरीर धारण करके एक्टिंग करते हैं, बाबा बार-बार कहते हैं, अ, अगर आप बोल रहे हैं ना माइक, एक one second, I will do, I will mute the mic, okay.
या
So, ठीक है, तो अभी हम पूरा अच्छी तरह से समझेंगे। तो अमिताभ बच्चन कैमल एक्टिंग कर रहा है एलिफेंट की और जया भादुरी एक्टिंग कर रही है, अ, कैमल की। अभी दोनों को स्मृति में है कि वो कौन है, मतलब हो सकता है स्टेज के ऊपर वो दोनों लड़ रहे हैं।
दोनों का लड़ने का पार्ट है, झगड़ने का पार्ट है। लेकिन जैसे ही शूटिंग खत्म हो गया तो वो कैसे हो जाएँगे? एक अच्छे फ्रेंड हो जाएँगे, अच्छे ब्रदर्स, यू अंडरस्टैंड? तो ये बहुत हमें अच्छी, इसलिए बाबा जो कहते हैं ना full stop, actually full stop लगता क्यों नहीं है? क्योंकि ईगो जो है ना, हमारे अंदर का अहंकार जो है, वो ड्रामा को रियल समझता है। ड्रामा ड्रामा है, आप समझे, ड्रामा ड्रामा है, रियल क्या है? रियल क्या है? अच्छा, अमिताभ बच्चन और एलिफेंट के एग्जाम में एलिफेंट रियल है कि अमिताभ बच्चन रियल है?
अमिताभ बच्चन रियल है।
अमिताभ रियल
अमिताभ बच्चन ना, एलिफेंट तो उसका, हाँ एलिफेंट तो उसका मास्क है ना, टेम्पररी।
अमिताभ बच्चन। हम्म।
तो ये हुआ शुरुआत की स्थिति। अभी हर रोज अमिताभ बच्चन स्टेज पे जाता है, एक साल, दो साल, दस साल, पचास साल, क्योंकि पचास साल से वो वही एक्टिंग कर रहा है, तो वो फिर भूलने लगता है कि वो कौन है। फिर अभी एक समय ऐसा आता है, उसकी जो स्मृति है, जैसे कि मान लो कि आप में से कई लोग इंडिया से अमेरिका गए फॉर एग्जाम्पल, और अगर आप पचास साल से वहाँ रह रहे हैं तो अभी आपकी स्मृति बदल गई। पहले आपको लगेगा मैं इंडिया से हूँ, अभी आपकी स्मृति में क्या हो गया, मैं अमेरिका से हूँ, राइट? तो ये स्मृति परिवर्तन इस तरह से होती है एनवायरमेंट की वजह से। अभी अमिताभ बच्चन पचास साल से एक ही एक्टिंग कर रहा है एलिफेंट की, थोड़े समय के बाद क्या होता है, वो भूल जाता है कि मैं कौन हूँ, मतलब वो Actor भूल जाता है। एक्चुअली Actor एकदम परफेक्ट है, लेकिन उसकी स्मृति विस्मृति हो जाती है। अभी क्या होता है, सेम जया भादुरी के साथ होता है। अभी क्या होता है, दोनों जब स्टेज पर जाते हैं ना, तो उन दोनों को याद ही नहीं है कि वो अपना, उनका अपना घर है, उनका अपना पेरेंट है, हाँ? हाँ, उनका अपना पेरेंट है, उनको याद ही नहीं है। अभी क्या हुआ, अभी सोचो, अभी अमिताभ बच्चन को याद नहीं है कि वो अमिताभ बच्चन है, तो वो क्या समझ के एक्टिंग करेगा? एलिफेंट। अपने को क्या समझेगा?
अरे
एलिफेंट। और जया, जया भादुरी अपने को क्या समझेगी?
कैमल।
कैमल।
कैमल। यहाँ से द्वापर युग की शुरुआत होती है। सतयुग त्रेता युग में हमें क्यों प्रॉब्लम नहीं है? क्योंकि स्मृति है, बस स्मृति विस्मृति का खेल है। अभी क्या हुआ, जैसे ही अपने को एलिफेंट और कैमल समझा, तो आत्मा विस्मृति में होने की वजह से वो मांगने लगती है, क्योंकि अभी उसकी जो सच्ची पहचान थी ना एनर्जी की, एनर्जी माना कंप्लीटली फुल।
ठीक है, तो आ, मतलब प्रॉब्लम क्या हुई समझ में आया? प्रॉब्लम ये हुई कि द्वापर युग से हम ड्रामा को ड्रामा नहीं समझते हैं, हम ड्रामा को रियल समझते हैं। माना एलिफेंट जो है ना वही Actor लगता है।
यस मधुरबन।
ये विस्मृति होने की वजह से अभी क्या होता है, पूरा जो जीवन है वो एलिफेंट और कैमल समझ के करते हैं और अभी एक्सपेक्टेशन डेवलप होती है, क्योंकि एलिफेंट और कैमल की स्मृति में दोनों खाली है, भरपूर नहीं है। और फिर अभी क्या लगता है, जो एलिफेंट का रोल है वो रियल लगता है कैमल को, तो कैमल एलिफेंट की कंप्लेन करती है, एलिफेंट कैमल की कंप्लेन करता है। और फिर क्या होता है, एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि जो रियल नहीं है उसको रियल समझ के हम चलते हैं। और इसलिए आप देखो तो बाबा बार बार हमें कहते हैं ये ड्रामा है, बना बनाया, बना बनाया मना स्क्रिप्ट के आधार पर चलता है। फॉर एग्जाम्पल आज का जो सेशन है, शायद दस दिन पहले तो हमारे मन में भी नहीं था, हमारे मन में भी नहीं था। अभी ये सेशन हुआ माना स्क्रिप्ट होती है, और स्क्रिप्ट में क्या होता है, जैसे अभी हम मधुबन में है तो हम जब घर से निकले तो हमें पता ही नहीं था कि हम ये यहाँ से एक सेशन करने वाले हैं, ठीक है ना। तो स्क्रिप्ट में क्या होता है, जब सिचुएशन बनती है, सेटिंग्स होता है, तब जाके घटना घटित होती है। तो आज हम वो भी समझेंगे, ठीक है। अच्छा, इतना समझाया, इसके ऊपर किसी को भी प्रश्न है तो ले सकते हैं।
यस ब्रदर, तो हमें स- सबको पता है कि ये ड्रामा है, लेकिन फिर भी वो कॉन्शियसनेस आती क्यों नहीं है कि ये ड्रामा चल रहा है?
हाँ, तो उसके लिए बाबा हमें क्या कहते हैं कि इसलिए, इसलिए हमें समझना पड़ेगा कि कॉन्शियसनेस है क्या, कॉन्शियसनेस बनती कैसे है। तो फॉर एग्जाम्पल कोई है यहाँ पर मधुबन में जो पचास साल से सरेंडर है, तो अभी उसकी स्मृति में नेचुरली उसका जो यहाँ का लौकिक घर है ना वो आएगा ही नहीं, उसके लिए यही घर है। तो ये जो स्मृति परिवर्तन बाबा करते हैं, कैसे करते हैं, तो इसका जवाब आगे भी आएगा, लेकिन क्योंकि आपने पूछा है तो बताते हैं। तो बाबा अगर आप देखें तो हमें दो चीज बताते हैं, बाप और वर्षे को याद करो। बाबा क्या कहते हैं, बाप और वर्षे को याद करो। अभी बाप कहाँ है, ऊपर है। वर्षा माना, जब गोल्डन एज तो एक फिजिकल ड्रामा है, वो भी एक ड्रामा ही है, लेकिन वर्षा माना, सच में वर्षा माना क्या, बाबा ने कौन सा वर्षा दिया? तो जो भी परमात्मा ने हमें आत्मा के बारे में बताया कि तुम एक एटर्नल सोल हो, ये एक लाइन जो है ना एटर्नल सोल, इसी से सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। हाँ, जैसे हम काउंसलिंग करते हैं, अभी एक लड़की थी, उसको ट्रॉमा था, उसको इतना ही समझ में आ गया कि मैं एक आत्मा हूं और मुझे कुछ नहीं होता है, जो भी होता है वो शरीर को होता है।
तो वो बेफिक्र हो गई। तो ये बाबा को क्यों चिंता नहीं होती है? किसी का एक्सीडेंट होता है तो बाबा क्या कहता है? ड्रामा। <laughs> बाबा पेरेंट है ना, कोई पेरेंट ऐसा होगा कि चिंता नहीं करेगा एक्सीडेंट की? तो बाबा कहता है ड्रामा। तो बाप समान बनना अर्थात, बाप समान बनना अर्थात बाबा जैसे ड्रामा को देखते हैं वैसा देखना, बाबा जैसे घटनाओं को देखते हैं वैसा देखना। तो जब हम बॉडी कॉन्शियस है तो हम ड्रामा को रियल मानते हैं, ड्रामा को रियल मान, ऐसे एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आप सच में टीवी में एक ड्रामा देख रहे हैं और उसमें एक्सीडेंट दिखाया है, आप सोचो एक्सीडेंट दिखाया है, तो आपके अंदर फीलिंग क्या होगी? आप उसको सच मानेंगे कि आप उसको समझेंगे कि Actor तो घर पे ही है, तो सिर्फ एक्टिंग की है एक्सीडेंट की?
एक्टिंग ही मानेंगे।
एक्टिंग ही मानेंगे ना। तो बाबा भी यही तो कह, इसलिए तो जब अब देखना बाबा कभी-कभी संदेश में बोलते हैं, किसी को पूछा जाता है कि इसका एक्सीडेंट अचानक क्यों हुआ, तो बाबा कहते हैं ड्रामा। और वो तो पेरेंट है, वो कभी नहीं कहता कि मुझे थोड़ी चिंता हो रही है इसका एक्सीडेंट हो गया, क्योंकि वो ऊपर से जो देख रहा है ना वो पूरा एक ड्रामा के स्क्रीन के अंदर चल रहा है, उसके लिए वो रियल नहीं है। मतलब क्या, अभी आप इसको बहुत अच्छी तरह से अ, अभ्यास करना है कि जब भी मान लो कि अभी घटनाएँ ऐसी हो रही है कि शरीर, आत्माएँ शरीर छोड़ रही है, ठीक है, तो हम बाबा के जो बच्चे हैं ना, हमारी स्थिति क्या होनी चाहिए? हमारी स्थिति ये होनी चाहिए कि वो जो आत्मा है ना वो तो अभी भी सेफ है, सिक्योर्ड है ना। एक्सीडेंट दिखाया है, भूकंप हुआ, शरीर छोड़ा, लेकिन बाबा कैसे देखता है इसको? बाबा स्क्रिप्ट में एक भूकंप था और हजार आत्माओं ने शरीर छोड़ा, बाकी बाबा आत्मा को देखता है, इसलिए बाबा सिक्योर्ड फील करता है कि मेरे बच्चे को कोई कुछ कर नहीं सकता। समझे? एग्जाम्पल लेते हैं टेररिस्ट। अगर ये टेररिस्ट, टेररिस्ट को ये एक पता चल जाए ना कि वो लोग शरीर को मार रहे हैं, आत्मा को मार ही नहीं सकते, तो वो टेररिस्ट का रोल ही बंद कर देंगे। समझ में आया? क्योंकि टेररिस्ट को आ, क्या बॉडी कॉन्शियस है ना, तो वो शरीर को खत्म करने का प्रयत्न करता है, और बाबा ऊपर से क्या देखता है? बाबा को एक्चुअली हँसी आती है कि ये विस्मृति में है, अगर वो स्मृति में होता तो वो एक्शन ये करता ही नहीं। इन शॉर्ट, बाबा के लिए जो सपोज एक्सीडेंट यहाँ होता है तो बाबा के लिए वो रियल नहीं है, क्योंकि शरीर जो है वो तो टेम्पोररी है। वास्तविकता क्या है? बाबा के जो बच्चे हैं, आत्माएँ, उसको कोई कुछ नुकसान नहीं कर सकता। अगर ये बात हमारे बुद्धि में बैठ जाए, इसलिए बाबा कहते हैं तुम बेफिक्र बादशाह हो। कभी-कभी लगता है ना इतनी सारी फिक्र है, बाबा कहते हैं तुम बेफिक्र बादशाह हो। बादशाह माना क्या? प्रिंस।
बेफिक्र माना नो वरीज। तो ऐसा कैसे हो सकता है, इतनी सारी घटनाएं ऐसी घटित हो रही है हमारी लाइफ में, परिस्थिति आ रही है। तो एक बार बाबा ने ऐसे पॉइंट बताई, ऐसे ऐसे ही समझ में आया कि हम हम लोग परिस्थिति शब्द यूज करते हैं ना, परिस्थिति। तो जब हम बॉडी कॉन्शियस है ना तो हम उसे परिस्थिति समझते हैं, और बाबा उसे सीन कहते हैं, बाबा उसे एक दृश्य कहते हैं। जैसे मान लो आप ट्रेन में मुसाफरी कर मुसाफिरी कर रहे हैं, ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हैं, तो ट्रेन में आप कभी कभी देखना ट्रेन मूव होती रहती है और दृश्य बदलते रहते हैं। हाँ, कभी झाड़ आएगा, कभी नल रिवर आएगी, कभी माउंटेन आएगा, तो सीन्स बदलते रहते हैं। बाबा के लिए सिर्फ सीन्स है, चाहे वो भयानक सीन हो, चाहे वो एंटरटेनमेंट, बाबा के लिए सब कुछ एक सीन है। तो जब हम बॉडी कॉन्शियस होते हैं तो जो अहंकार है हमारे अंदर का, उसे सब कुछ रियल लगता है। तो वो जो परिस्थिति जिसको हम कहते हैं ना परिस्थिति, वो एक्चुअली एक सीन है। वो सीन जो है वो हमारे अंदर की कुछ पावर को बाहर लाने का प्रयत्न कर रहा है। हमारे अंदर एक छुपी हुई पावर है। तो हाँ, जितनी बड़ी परिस्थिति जो हम समझते हैं ना, एक्चुअली इसका मतलब हमें उतना सोल कॉन्शियस बनना पड़ेगा कि हम सिक्योर्ड है, हमें कुछ नहीं कोई कर सकता है ना। तो ये है एग्जाम्पल। अभी आ, आगे हम लेते हैं, एक सेकंड।
तो मुझे एक सवाल था, स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट कौन लिखता है?
हाँ बोलिए। हाँ ओके, तो आप ही बताइए, अगर आप डायरेक्टर है तो वैसे तो स्क्रिप्ट लिखेगा कौन? स्थूल स्थूल ड्रामा देखो,
हैं?
कोई भी ड्रामा है, मान लो कि आप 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 एक ड्रामा बना रहे हैं तो स्क्रिप्ट कौन लिखेगा? आप डायरेक्टर है, आइडियली डायरेक्टर डायरेक्टर होगा ना, डायरेक्टर करेगा, ठीक है। तो ड्रामा में जो डायरेक्टर होता है, इसलिए बाबा बा, बाबा को कहते हैं ना जानी जाननहार, क्योंकि डायरेक्टर को सब पता होता है। ओके, तो अभी हम थोड़ा आगे समझते हैं, ठीक है। तो स्क्रिप्ट जो लिखता है वो वो स्क्रिप्ट फिक्स होती है। और दूसरा ये जो ड्रामा है ना, उसमें अलग अलग स्टोरीज होती है, अलग अलग स्टोरीज होती है। जैसे आज एक स्टोरी चल रही है जूम पर, यहाँ पर ये भी एक स्टोरी चल रही है। रियल क्या है? रियल जो सुनने वाली आत्माएं है ना, वो रियल है। अगर हमारा फोकस जो है ना बुद्धि का, वो रियल पर रहेगा तो हमें टेंशन नहीं होगा। अगर हमारा बुद्धि का फोकस ड्रामा जो चल रहा है उसी को रियल मानेंगे, तब जाके हम उसको मौज के बजाय मूंज जाएंगे।
हम आपको अभी समझा रहे हैं ना, लेकिन हो सकता है दो घंटे के बाद ऐसी परिस्थिति आएगी, हम भी बॉडी कॉन्शियस हो जाएँगे, इतना पता होते हुए भी। ये पावर है बॉडी कॉन्शियसनेस की। ओके, तो अभी हम थोड़ा समय बिताते हैं ड्रामा कैसे वर्क करता है। तो ड्रामा जो है ना, a word itself comes from a Greek word meaning action. बहुत ही अच्छा डेफिनेशन है। ड्रामा का मतलब क्या है, एक ग्रीक शब्द है, उसका मीनिंग होता है एक्शन। कभी-कभी लोग पूछते हैं कि अगर आत्माएँ सिक्योर्ड ही है परम धाम में तो यहाँ फिर क्यों आती है? तो ये तो ऐसी बात होती है, बच्चों को अगर बाहर भेजे तो बोलेंगे घर जाना है, घर रखेंगे तो बोलेंगे कि घूमने जाना है, राइट? तो इसका जवाब ऐसा है कि अगर आप यहाँ पर दुखी है तो कहते हैं कि घर जाना है, घर जाएँगे तो बोलेंगे कि अभी बोर हो गए, अभी नीचे जाना है, ठीक है। तो हम क्यों नीचे आते हैं? क्योंकि ड्रामा मीन्स एक्शन। तो हम यहाँ पर सिर्फ एक्टिंग के लिए आते हैं, एक मुसाफिर है यहाँ पर। गड़बड़ क्या हो गई, जब अमिताभ बच्चन अपने को एलिफेंट समझता है तो उसकी जो इमोशंस है, फीलिंग्स है, वो किसके आधार पर होगी? उसकी जो इमोशंस है, भावनाएँ है, वो पार्ट के आधार पर होगी, पार्ट के आधार पर होगी। तो हमारा सारा जो नकारात्मक भावनाएँ हैं ना, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे ना, वो शरीर में और जो आप पार्ट प्ले कर रहे हैं ना, उसकी, उसकी वजह से होती है, उसकी ही चिंता होती है। इसलिए बाबा क्या कहते हैं, हर घंटे बॉडीलेस स्टेज का अभ्यास करो। बॉडीलेस स्टेज माना बिना पार्ट में जब हम है तो एकदम परफेक्ट है, मतलब एनर्जी है, और उसी अनुभव के साथ एक्टिंग करने आना है। ओके, तो अभी आगे चलते हैं इसमें। तो ड्रामा, ड्रामा का मतलब क्या है? तो ड्रामा एक प्ले होता है स्टोरी के आधार पर, और ड्रामा हमेशा कैसा होता है? सस्पेंस होता है, सस्पेंस होता है ड्रामा में, आप देखना। तो बाबा कहते हैं ना, हर बात में कल्याण है, वो सस्पेंस है, हमें पता नहीं चलता कि सस्पेंस क्या है, लेकिन समय आने पर वो पता चलता है। तो एक ड्रामा क्या है? एक स्टोरी है जो ऑडियंस के सामने इनेक्ट करते हैं। तो अब सोचो, अगर कोई एक्टिंग कर रहा है स्टेज पर और दूसरी आत्मा भी एक्टिंग कर रही है, आप स्टेज पर हो, तो आप क्या करेंगे? अगर दूसरी आत्मा गलत एक्टिंग कर रही है तो आप क्या करेंगे? आप अपनी एक्टिंग पर ध्यान रखेंगे कि उसकी एक्टिंग पर कमेंट करेंगे?
अपनी एक्टिंग पर ध्यान रखें।
हाँ, हमारी गलती बॉडी कॉन्शियस में क्या हो जाती है, हम हमारी एक्टिंग को छोड़ के सामने वाले की एक्टिंग को करेक्ट करना, वो डायरेक्टर की जवाबदारी है, वो हमारी जवाबदारी नहीं होती है।
हमारी responsibility नहीं है। सो, इसलिए बाबा कहते हैं ना कि लॉ हाथ में मत उठाओ, माना वो आपकी responsibility है ही नहीं। हाँ, ऐसा हो सकता है डायरेक्टर आपको एक्टिंग सिखाएगा और आप अगर सही एक्टिंग करेंगे तो आपकी एक्टिंग को देखकर दूसरा Actor क्लू लेगा और अपनी एक्टिंग ठीक कर लेगा। जैसे घर में चार लोग हैं, इसमें एक ने ज्ञान लिया, अगर आप आपकी एक्टिंग सही कर रहे हैं मुरली के आधार पर, तो बाकी के जो तीन लोग हैं ना, उसको बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनको दिखेगा कि एक्टिंग कैसी होनी चाहिए। लेकिन जब हम बोलने जाते हैं ऐसा नहीं ऐसा करो, तब कॉन्फ्लिक्ट होता है पार्ट में और हम हमारी एक्टिंग भूल जाते हैं जो करनी है। ओके, तो कभी-कभी अभी हम आत्माएँ सब Actor है, तो जब हम एक्टिंग कर रहे हैं ना, उसी समय हम ऑडियंस भी है, ये समझने की पॉइंट, राइट। फॉर एग्जाम्पल अभी हम बोल रहे हैं तो हम एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन साथ-साथ हम ऑडियंस भी है, हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ऑडियंस की स्थिति, जिसको हम कहते हैं डिटेच्ड ऑब्जर्वर। सो बात ये है कि हमें दोनों चीजें साथ-साथ करनी पड़ेगी, एक्टिंग भी करनी पड़ेगी और साथ-साथ डिटेच्ड ऑब्जर्वर भी होना पड़ेगा। अच्छा, डिटेच्ड ऑब्जर्वर माना पार्ट से, अपने पार्ट से और दूसरों के पार्ट से। कभी कभी हमारा पार्ट भी इतना अच्छा नहीं होता है तो हमें अच्छा नहीं लगता है। मेन बात यह है कि जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, ये दो हाथ है, ठीक है, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। ये दो हाथ है, लेफ्ट हैंड है ना वो आत्मा है, राइट हैंड है ना वो आपका पार्ट है। जब हम बॉडी कॉन्शियस होते हैं ना, दोनों हाथ ऐसे हो जाते हैं। जब बॉडी कॉन्शियस होते हैं तो दोनों हाथ ऐसे हो जाते हैं। अभी क्या हुआ, ये जो आपका मन है ना आत्मा के अंदर, वो किससे जुड़ गया? पार्ट के साथ। बॉडी कॉन्शियस माना पार्ट के साथ। अभी पार्ट में ऊपर नीचे कुछ होता है तो मन ऊपर नीचे होगा, हलचल में आएगा, ठीक है। इसलिए जब ये चेकिंग पॉइंट है कि कैसे पता चले हम बॉडी कॉन्शियस है, तो जैसे कल यहाँ पर कुछ हुआ और हम भी बॉडी कॉन्शियस हो गए थे, गेट पे किसी किसी ने कुछ बोला तो बॉडी कॉन्शियस हो गए। क्यों उस समय बॉडी कॉन्शियस थे? मतलब हमारी जो मन की स्थिति है ना, वो जो आँखों से दिखता है ना, कानों से सुनाई देता है, अगर उसकी वजह से चेंज होती है तो माना हमारी ये स्थिति है। आत्मा, Actor और राइट साइड पार्ट दोनों फेविकोल की तरह अटैच्ड है, अटैचमेंट, इसको अटैचमेंट कहेंगे। तो अगर हमें पार्ट की इमोशन, पार्ट जो है वो फिक्स है, हम बदल नहीं सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसलिए बाबा बार बार कहते हैं हर एक का पार्ट फिक्स है। तो हमें क्या करना है, बॉडीलेस, बॉडीलेस माना सेपरेट टू हैंड्स।
अभी राइट साइड जो है वो पार्ट है। मान लो कि आपके पार्ट के ऊपर किसी ने कुछ कमेंट की, लेकिन आपका मन जो है ना वो डिटैच्ड है पार्ट से। आपको पता है कि ये सिर्फ पार्ट है और वो भी फिक्स है। ये दो चीजें अगर याद रहेगी तो क्या होगा, मन जो है वो पार्ट के प्रभाव में नहीं आएगा। ठीक है, तो आत्मा जो है वो Actor है और राइट साइड जो है वो, जैसे कि हमारा शरीर का जो नाम है ना वो राइट साइड है। फॉर एग्जाम्पल अभी, अ, प्रीतेश जो है ना वो राइट साइड है, राइट हैंड है, लेकिन जो बोलने वाली आत्मा है ना वो साक्षी होकर प्रीतेश का पार्ट देख सकती है। ठीक है ना, जैसे अभी, अ, अ, म्यूट का, अ, एक गड़बड़ किया प्रीतेश ने, तो ये साक्षी होकर आत्मा देख सकती है कि हाँ अभी नेक्स्ट टाइम ध्यान रखना है, क्योंकि ट्रांसलेशन भी हो रहा है। तो ये साक्षी होकर देखेंगे ना तो हमारी सबसे पहले, अ, जो हमारे कमेंट आती है ना उसकी असर मन पर नहीं होगी, और मन जब स्थिर होगा तो हम कमेंट को, फीडबैक को अच्छी तरह से देखकर इसके ऊपर वर्क कर पाएँगे। नहीं तो क्या होगा, अगर ये जॉइंट होगा तो किसी ने कुछ फीडबैक दिया तो हम उसको नेगेटिव रीति से लेंगे, क्योंकि ये मन दुखी हो गया, और दुखी मन हो गया मना वो आगे काम अच्छा नहीं कर सकता। ठीक है, ओके। तो अभी ड्रामा जो है वो किस लिए बनाया जाता है? एंटरटेनमेंट के लिए। और एक चीज याद रखनी है, अ, जैसे, अ, क्रिसमस के टाइम पे, अ, दिखाते हैं ना, सांता क्रूज गिफ्ट्स देता है, और बाबा भी कहता है कि मैं, अ, हथेली पर, अ, सौगात लेके आया हूँ। कौन सी सौगात लेके आए हैं बाबा, बताओ? अनम्यूट।
वर्षा।
हाँ, कौन सी स-, बट हाँ, ज्ञान की।
ज्ञान की।
और, और कोई आंसर है?
मुक्ति, जीवन मुक्ति।
मुक्ति, जीवन मुक्ति और
स्वर्ग।
स्वर्ग। ओके, तो एक्चुअली हमेशा वो स्वर्ग दिखाते हैं ना हाथ में, लेकिन मेन जो गिफ्ट है ना आत्माओं के लिए, 5000 साल का जो ड्रामा है ना, वो एक एक्स्ट्रा गिफ्ट है हमारे लिए, पूरा ड्रामा। तो अगर आपको फुल स्टॉप लगाना है ना एक सेकंड में, तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ भी हो रहा है वो एक एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा एक्सपीरियंस है। आत्मा अलग है और ये ड्रामा अलग है। ड्रामा में जो भी कुछ एक्सपीरियंस हो रहा है, अच्छा या बुरा, सुख दुख, वो एक्स्ट्रा है। मान लो कि आपको कोई गिफ्ट देता है, एक्स्ट्रा गिफ्ट देता है, तो आपको चिंता नहीं होगी ना, क्योंकि एक्स्ट्रा है। आपका अपना घर तो है ही, घर, घर का सामान तो है ही, वो एक्स्ट्रा गिफ्ट है। ऐसे ही हमें पूरा दिन में ये अनुभव करना है कि मैं तो ऊपर से आया हूं, ऊपर से आई हूं, और यहाँ पर जो भी मुझे मिल रहा है वो सब कुछ एक्स्ट्रा गिफ्ट है, सब कुछ।
सो, हम हम क्या करते हैं, दुख होता है तो अच्छा नहीं लगता है, नहीं, दुख भी एक पार्ट बजा रहे हैं आप। देखो अभी अगर संगम युग में क्या होता है, दोनों होते हैं ना, मतलब अनुभव करते हैं हम। अगर हम अभी दुख का पार्ट अच्छा प्ले करते हैं डिटैच होकर, तो द्वापर युग के बाद जब दुख आएगा ना, तो उस समय भी हम फ्री रहेंगे, क्योंकि उस समय हमें स्मृति में होगा कि ये तो हम एक्टिंग कर रहे हैं। तो जैसे हम समझते हैं हर एक ड्रामा में दोनों चीजें होती है, सुख और दुख। बाबा भी कहते हैं सुख दुख का ड्रामा बना हुआ है, बना ही हुआ है ऐसा। तो हमें क्या समझना है, जब कोई अच्छा Actor होता है ना, उसके लिए कौन सी एक्टिंग करनी है वो प्रॉब्लम नहीं होती। समझ में आया? अच्छा Actor होता है वो सुख की भी एक्टिंग अच्छी कर लेता है, दुख की भी अच्छी कर लेता है। तो बाबा हमें जो भी पॉइंट सिखाते हैं मुरली में कि दुख होता है तो कैसे एक्टिंग करनी है, तो बाबा कहते हैं ये तो ड्रामा है, ये एक्टिंग करनी है। ओके चलो अभी थोड़ा समय हम बिताते हैं स्थूल ड्रामा कैसे बनता है, ताकि हमें समझ में आए कि ये वर्ल्ड ड्रामा कैसे बना है। तो ड्रामा जो स्थूल होता है उसमें पहला एलिमेंट है कास्ट ऑफ Character. किसने पूछा था ना स्क्रिप्ट, तो डायरेक्टर क्या करता है, कैरेक्टर्स डिसाइड करता है। और अगर आप डायरेक्टर है तो आप रोल किसको देंगे जो कैपेबल है ना, विलन का रोल किसको देंगे, जिसको विलन का रोल अच्छा आता है। हीरो जो होता है ना वो शायद विलन का रोल अच्छा प्ले नहीं कर सकता, लेकिन विलन ही विलन का रोल अच्छा प्ले कर सकता है। तो वो कैपेसिटी होती है हर एक Actor की। तो ये हर एक का पार्ट है ना, बाबा कहते हैं रिकॉर्डेड है। तो first element cast of character, माना जो भी ड्रामा होता है ना उसमें कैरेक्टर्स होते हैं, और Character माना हर एक को एक मास्क दिया जाता है। ये मास्क है, ये जो हमारा चेहरा है ना वो मास्क है। हमें ये मास्क पहना है वो याद रखना पड़ेगा। और मास्क पहन के हम जो एक्टिंग कर रहे हैं वो स्क्रिप्ट के आधार पर कर रहे हैं, वो समय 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 प्रति समय वो इमर्ज होती है। तो पहला एलिमेंट, कोई भी ड्रामा होता है ना उसमें डायरेक्टर कैरेक्टर्स फिक्स करता है, कौन सा Character कब क्या करेगा सब फिक्स होता है। कभी कभी हमको लगता है ना मेरा इसी फैमिली में क्यों जन्म हुआ, इस फैमिली में तो मुझे ज्ञान में आगे ही नहीं बढ़ने देते, लेकिन वो एक डिजाइन है, एक डिजाइन की है आपके भले के लिए, क्योंकि उसमें ही आपकी कैपेसिटी बाहर आएगी। ओके, फिर नेक्स्ट नेक्स्ट एलिमेंट होता है सेटिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट एलिमेंट होता है ड्रामा में सेटिंग। सेटिंग मतलब क्या? When and where the story takes place. उसमें आ, समय और लोकेशन बताया जाता है। स्थूल ड्रामा जब करते हैं, जैसे आप कोई भी फिल्म देखते हैं ना, तो पंद्रह मिनट के बाद एक गीत आएगा।
फिर बीस मिनट के बाद और एक गीत आएगा। सेटिंग होता है कि इसी समय पर वो घटना घटित होनी चाहिए। ये बेस्ट एग्जाम्पल, ये जो क्लास है आज सभी, आप सभी के साथ, जब से हमने ये सीखा ना कि ड्रामा में सेटिंग होता है, तो बाबा कहते हैं ना तुम चिंता मत करो, सब होगा। मतलब सेटिंग होता है। हम क्या करते हैं, वो जो सेटिंग होता है ना वो हमें पता नहीं होता है, क्योंकि वो तो डायरेक्टर को पता है। अब ये सेटिंग था कि जब हम मधुबन में हैं और एक रूम में है, जब हम इस रूम में आएंगे तब ये घटना घटित होगी। तो मैं कितनी भी एक्सपेक्टेशन रखूंगा कि मुझे क्लास करनी है, सिखाना है, तो फुलफिल नहीं होने वाली। वो अपने आप होगा जब समय आएगा। ये आप समझे? ठीक है। तो सेटिंग होती है। सेटिंग में क्या होता है, समय, लोकेशन सब फिक्स होता है। इसलिए आप सभी ने ऑब्जर्व किया होगा कभी ना कभी कि कुछ एक प्रश्नों का जवाब है ना आपको आपके घर में नहीं मिलेगा। आप इंडिया आएंगे, मधुबन में आएंगे, कोई भाई आपको बताएगा, ऐसे वो सेटिंग होती है। इसलिए हमें क्या करना है, वो जो सेटिंग है ना वो इनविजिबल है, वो हमें पता नहीं है। इसलिए बाबा कहते हैं हर बात में कल्याण है। लगता नहीं है कल्याण है, लगता नहीं है कल्याण है, लेकिन वो सेटिंग है, वो समय आएगा तो आपको पता चलेगा, तब तक नहीं पता चलेगा। इसलिए बाबा क्या कहते हैं, तुम चिंता मत करो, मैं बैठा हूं। थर्ड एलिमेंट वेरी इंपॉर्टेंट, कोई भी ड्रामा में क्या होता है, डायलॉग होता है। डायलॉग्स होते हैं ना। आप, आप अपने, आप इस क्लास के बाद एक ड्रामा बनाने का प्रयत्न करना ये पांच एलिमेंट के साथ, तो आपको पता चलेगा आप ड्रामा कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप जब भी ड्रामा बनाएंगे तो एंटरटेनमेंट के लिए बनाएंगे ना, दुख के लिए नहीं बनाएंगे। अच्छा, तो थर्ड एलिमेंट होता है डायलॉग। डायलॉग माना उसमें लिखा होता है एलिफेंट को दस बजे क्या बोलना है, और एलिफेंट अगर ऐसा बोलेगा तो कैमल को क्या बोलना है, वो भी फिक्स होता है। और मैं मान लो कि घर में दो व्यक्ति है, हाँ, उनके बीच कुछ डायलॉग चल रहा है, तो बाबा क्यों इतना इजीली रहते हैं, क्योंकि बाबा को लग, पता है कि ये डायलॉग फिक्स है, रिकॉर्डेड है। बाबा कहते हैं ना प्री रिकॉर्डेड है। तो जब ये डायलॉग्स जो है ड्रामा के अंदर वो फिक्स होते हैं, तो हमें क्या करना है, हमें साइलेंस में रहकर अपना डायलॉग प्ले करना है। तो जो भी एक्टर्स जो बोलते हैं ना, अभी अमिताभ बच्चन एलिफेंट का रोल प्ले कर रहा है, तो एलिफेंट को जो भी करना है ना वो सब लिखा हुआ होता है। ठीक है। अभी एक प्रश्न आपसे पूछते हैं, जवाब देना चाहे तो बताना। बहुत सारे समय हमें प्रश्न होता है, अगर सब कुछ फिक्स है तो फिर हमें करना क्या है?
बात ठीक है ना, डायलॉग भी फिक्स है, ये भी फिक्स है, तो फिर पुरुषार्थ क्या करना है,
हम्म, सही में।
है ना? तो एक्चुअली हमें ये क्लियर रखना है क्या फिक्स है और क्या फिक्स नहीं है। तो आप ड्रामा देखो, आप कोई भी फिल्म देखने जाते हैं, ड्रामा शूटिंग देखने जाते हैं तो क्या देखेंगे? अमिताभ बच्चन Actor है, उसको एलिफेंट का रोल दिया, तो डायरेक्टर क्या बोलेगा, क्या डायलॉग बोलना है, स्क्रिप्ट क्या है, कब क्या करना है, वो उसको बताया जाएगा, लिख के बताया जाएगा। लेकिन अमिताभ बच्चन एक Actor है ना, उसकी एक खूबी है एक्टिंग की, तो डायलॉग बोलते समय उसके चेहरे के जो हाव भाव है वो जनरली लिखी नहीं होती है, वो भी कभी-कभी लिखी होती है, लेकिन जो एक हर एक Actor की पर्सनालिटी होती है, तो जो हमारी इमोशंस है, फीलिंग्स है, वो फिक्स नहीं है, वो हम बदल सकते हैं। समझ में आई पॉइंट? एग्जाम्पल, <clears throat> बाबा कभी कभी कहते हैं ना, अ, पहाड़ को रुई बना दो, रुई को राई बना दो, और ईगो क्या करता है, रुई को पहाड़ बना देता है। तो कोई भी Actor है ना, उसके पास ये स्किल होती है। तो बाबा हमें क्या सिखाते हैं, स्मृति में लाते हैं कि ये तो सिर्फ ड्रामा चल रहा है। तो जैसे ही हम स्मृति परिवर्तन करते हैं ना, तो हमारा दृष्टिकोण बदल जाता है, और जैसे ही हमारा दृष्टिकोण बदलता है तो हमारी फीलिंग्स बदलने लगती है, भावनाएँ बदलने लगती है। तो क्या फिक्स है? डायलॉग फिक्स है, लेकिन डायलॉग जब हम बोलते हैं अथवा तो, अ, ड्रामा में जो भी होता है वो फिक्स है, लेकिन वो ड्रा-, ड्रामा में जो भी होता है उसमें हम कैसा, अ, रिस्पॉन्ड करते हैं वो हमारे हाथ में होता है। तभी तो हम इतना पुरुषार्थ करते हैं। तो हमारे हाथ में क्या है? हमारी भावनाएँ, हम विचार बदल के, हमारा दृष्टिकोण बदल के कर सकते हैं। तो ये हमारे पास वी-, अ, फ्री विल है, इसको फ्री विल कहेंगे। एक्चुअली इसी, इसी वजह से तो हम सब गड़बड़ में आ गए ना द्वापर युग से। आत्माओं के पास फ्री विल है, अ, एनिमल्स के पास वो फ्री विल नहीं है, हमारे पास फ्री विल है। फ्री विल माना हम जो चाहे वो कर सकते हैं। तो द्वापर युग से क्या हुआ, हमारी फ्री विल थी तो हमने डिसाइड किया हम बॉडी कॉन्शियस, अभी मतलब ये दुनिया ही मेन है। और जैसे जैसे हमारी फ्री विल को हम उपयोग करते गए, हम बॉडी कॉन्शियस हो गए। अभी बाबा क्या करते हैं, उसी फ्री विल को यूज करके वापस सोल कॉन्शियस बना रहे हैं। और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायलॉग फिक्स है, लेकिन जैसे कि कैसेट्स होती है ना, कैसेट्स, अ, पुराने जमाने में कैसेट्स आती थी, साइड ए या साइड बी।
साइड ए साइड बी याद है? कैसेट्स प्लेयर्स होते हैं पहले। तो साइड ए माना आत्मा, साइड बी माना बॉडी। तो द्वापर युग के बाद है ना हमारी साइड चेंज हो जाती है, तो डायलॉग चेंज हो जाते हैं। तो हमारा पुरुषार्थ क्या होना चाहिए, वो जो कैसेट है ना वो फिक्स है, साइड ए में क्या बजेगा साइड बी में क्या बजेगा वो फिक्स है। हमारा पुरुषार्थ है वो साइड बदलने का। जब तक हमारी साइड बदलने का पुरुषार्थ नहीं होगा ना, जिसको बाबा स्मृति परिवर्तन कहते हैं, स्मृति से समर्थी आती है ऐसे कहते हैं ना, तो हम साइड बी में रहते हैं तो साइड बी में तो गुस्सा आएगा ही आएगा। इसलिए आप देखो मुरली में सबसे पहला स्टेप क्या होता है, पूरी मुरली में हर रोज अपने को <clears throat> क्या समझो, हाँ अपने को क्या समझो, आत्मा समझो
मेरे मीठे बच्चे।
आत्मा
और फिर मुझे याद करो। ये फर्स्ट स्टेप क्यों है? बाबा हमारी साइड चेंज करता है एक्चुअली। <clears throat> जैसे ही आप अपने को आत्मा समझते हैं, माना आपकी ये जो दुनिया है ना फिजिकल वर्ल्ड, वो मेन नहीं है, मेन दुनिया आपके ऊपर है। ये साइड चेंज करना अगर आ गया ना, तब जाके हम फ्री, अ, अपने को अनुभव करेंगे। एटर्नली हम फ्री है, नहीं तो हमें थोड़ी थोड़ी चिंता होगी। ठीक है, ओके। तो डायलॉग होता है। फिर चौथा होता है स्टेज के डायरेक्शंस। मतलब, अ, जैसे अभी मैंने बताया ना, स्टेज का डायरेक्शन था कि जूम पे मधुबन में जब आप जाएँगे तो इस रूम में से आपको क्लास करना है, ये स्टेज का डायरेक्शन था। तो ये स्टेज जब तक बनती नहीं है तब तक कैसे हो, आ, काम होगा? मुझे अभी भी पता नहीं चल रहा है कि ये क्लास कैसे किया बाबा ने, <laughs> क्योंकि हम तो जानते भी नहीं है। तो ये, अ, ये सेटिंग होती है। जब सेटिंग होती है तो कोई किसी को बताएगा, हाँ, जैसे एक सिस्टर ने बताया, और फिर, अ, स्टेज के डायरेक्शंस दिए गए कि आपको इधर करना है, इधर करना है, क्या डिलीवर करना है। तो ये चौथा एलिमेंट होता है स्टेज के डायरेक्शंस। और पांचवा एलिमेंट होता है एक्ट एंड सीन। तो पूरा जो, अ, प्ले होता है ना, खेल होता है, वो अलग-अलग छोटे-छोटे चैप्टर्स में डिवाइड की। जैसे बुक होती है, कोई भी बुक ऐसी नहीं होती कि एक ही चैप्टर होता है, उसमें अलग-अलग चैप्टर्स होते हैं। ऐसे हमारे 84 चैप्टर्स है और हर एक चैप्टर में क्या होना है, हर एक का अलग-अलग है। बाबा कहते हैं ना 84 जन्मों की कहानी हर एक की अलग है। इस क्योंकि हर एक की चैप्टर अलग है, हर एक की बुक अलग है, हम कभी भी कंपेयर नहीं कर सकते। इस आत्मा की प्रीतेश का जो पार्ट है उसकी प्रॉब्लम अलग होगी, आपका जो पार्ट है उसकी अलग होगी, क्योंकि चैप्टर्स ही डिफरेंट है। हमें क्या करना है, इसको अच्छी तरह से समझना है कि ये जो बुक है ना शरीर वाली, वो फिक्स है, उसके ऊपर ज्यादा चिंतन नहीं करना है, <clears throat> साइड बी में ज्यादा नहीं रहना है।
हमको साइड ए में रहना है और फिर एक्टिंग करने के लिए यहाँ आना है। तो पांचवा जो एलिमेंट ड्रामा में होता है उसमें एक्ट्स होते हैं और सीन्स होते हैं। सीन हमेशा सीन, सीन को सीन ही कहते हैं, वो कभी अच्छा भी होता है बुरा भी होता है। आप, आप देखो मुसाफिर कर, मुसाफिरी करते हैं तो क्या होता है, कभी हम, अ, घूमने जाते हैं तो बहुत बारिश होती है तो हम होटल में रहते हैं, फिर वापस बारिश बंद होता है तो घूमने जाते हैं। हम कंप्लेन नहीं करते ना, चलो बारिश हो गई, सीन आ गया। क्यों हम कंप्लेन नहीं करते? क्योंकि हमें पता है कि हम कितने दिन वहां पर है। हमें पता है कि हम तो दस दिन के लिए घूमने आए हैं ना, और क्या और, अ, चिंता करने की, कंप्लेन करने की। तो जब सेटिंग्स, एक्ट का जो सेटिंग्स होता है वो चेंज होता है, तब नया सीन आता है। तो बाबा अभी क्या कर रहे हैं, डायरेक्टर, ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस करना है। मुरली क्या है? हाँ, आप किसी ने पूछा ना स्क्रिप्ट, मुरली स्क्रिप्ट है। बाबा हमें पूरी स्क्रिप्ट बता रहा है हर रोज, और ये अच्छी बात है। संगम युग माना लाइव शूटिंग चल रहा है, रोज बाबा कहता है आप ये धारण करो, ये धारण करो, माना यू आर एन Actor, आपको आज ऐसी एक्टिंग करनी है, कोई कैसा भी करे आपको ये करना है। तो जो भी मुरली सुन रहा है दैट मीन्स वो स्क्रिप्ट है। हर रोज बाबा नई नई बातें, अ, पांच हजार साल में जो, जो हुआ वो बताता है। तो बाबा की मेमोरी में जो डेटा है वो मुरली में वो अनुभव कराता है। तो आप इस तरह से एक बार मुरली सुन के देखना कि मैं Actor हूं, आज मुझे कौन सी एक्टिंग करनी, कोई भी एक एक्टिंग ले लो। कभी-कभी धारणा है ना, हमें लगता है बहुत सीरियस हो जाते हैं हम। धारणा माना क्या, आज मुझे Actor को कौन सी एक्टिंग करनी है, तो एक्टिंग करने के लिए सीखना है ना। <clears throat> और कभी-कभी आप देखना कोई भी एक्टिंग होती है तो एक टाइम में नहीं होती है, <clears throat> रिहर्सल करनी पड़ती है, राइट। जैसे मान लो कि किसी को माफ करने की एक्टिंग, वो बहुत डिफिकल्ट होता है, हम माफ नहीं कर पाते depending on the karmic account. तो बाबा हमें रिमाइंड कराता है, माफ करो, माफ करो, मना प्रैक्टिस करो। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो द्वापर युग के बाद जब माफ करने की सिचुएशन आएगी तो हम कर पाएंगे, ठीक है, ओके। तो इसीलिए बाबा कहते हैं आपके लिए तीन, तीन भाग अच्छा है, मतलब, अ, golden age, silver age and, uh, even copper age. सिर्फ आयरन एज में थोड़ा डिफिकल्ट पार्ट है, मतलब दुख लग रहा है। तो ये कब होगा, जब हम अभी यहाँ पर लाइव एक्टिंग अच्छी, इसलिए मुरली को ऐसे सीरियस इस तरह से नहीं लेना है, सिंसियरली लेना है, एक, एक एंजॉयमेंट की तरह कि डायरेक्टर यहाँ पर है, मुझे एक्टिंग सिखा रहा है। और दूसरी बात, Actor जो होता है ना, उसको वास्तव में कोई चिंता होनी नहीं चाहिए, क्योंकि करावन हार करा रहा है, माना डायरेक्टर वो बोल रहा है, हम कर रहे हैं। अगर हमारे से कोई गलती हो भी गई और मान लो कि डायरेक्टर ने कुछ बताया जो हमसे नहीं हुआ, तो आप डायरेक्टर को बोलो मेरे से नहीं हो रहा है।
तो वो दूसरे दिन और स्क्रिप्ट बताएगा। ठीक है, तो ये है पाँच, अ, कंपोनेंट, पाँच कंपोनेंट है। और ये जो है स्थूल ड्रामा का हमने डिस्कस किया, तो ये वर्ल्ड ड्रामा जो है ना उसमें भी ये पाँच चैप्टर, पाँच चीजें होती है। ठीक है, अ, हम रिवाइज करते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं, हाँ, कैरेक्टर्स होते हैं, फिर सेटिंग होता है, फिर डायलॉग होते हैं, फिर स्टेज डायरेक्शंस होते हैं और एक्ट और सीन होता है। ठीक है, तो, अ, ये क्लास के बाद, अ, हम आपको एक हिंदी, अ, अ, सेंटेंस दे रहे हैं, क्लास के बाद सुनना। एक सॉन्ग है, अ, जिंदगी एक नाटक है, गूगल पे आप सर्च करना, जिंदगी एक नाटक है। वो सॉन्ग, वो सिर्फ सॉन्ग किसी को आप सुनाएँगे ना, वो फ्री हो जाएगा। सारा जो हमने अभी समझा ना, सब कुछ दिखाया है, किसी का विलन का पार्ट है, किसी का ये सारा पार्ट है। इसको हमें सीरियसली नहीं लेना है। जैसे ही हम सीरियसली लेते हैं माना समझना है कि ईगो एक्टिव है। ईगो का काम है सब कुछ सीरियस लेना। हाँ, किसी ने हैंड रेज किया था।
भाई जी, तो फिर, तो फिर जब हम सतयुग में आते हैं तभी भी एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन तभी पता नहीं है, जस्ट लाइक, uh, सभी अदर युग्स में।
हम्म, हाँ, हाँ,
तो आपने कहा कि, uh, तभी भी बाबा हमसे एक्टिंग करवा रहे हैं, लेकिन
हाँ, क्योंकि अभी हमने प्रोग्राम किया ना, जैसे आप पेनड्राइव में डेटा कॉपी करके कहीं जाते हैं तो फिर सिर्फ पेस्ट करना होता है। अभी हम ऐसे डेटा भर रहे हैं गोल्डन एज में। गोल्डन एज माना कि एक्चुअली हम, अ, देखें ना तो कॉन्शियसनेस शिफ्ट कर रहे हैं, साइड साइड भी क्या, इसलिए मुख्य पुरुषार्थ पर बहुत ध्यान रखना है कि हम क्या सच में समझे कि क्या करना है। तो पूरी मुरली में आप देखेंगे ना, बाबा बातें बहुत करेंगे लेकिन अंत में क्या कहेंगे, अपने को आत्मा समझो। ये जो ड्रामा है वो एक कलेक्टिव परफॉर्मेंस है। अभी हम, अ, थोड़ा, अ, एसेंस क्या है इसका, तो अगर हम साइड ए में है तो Actor का माइंडसेट क्या होगा, हम ऑब्जर्वर है, गेस्ट है, ट्रस्टी है, ट्रैवलर है। ये जो चार बात है ना, वो पूरा दिन में अच्छी तरह से, क्योंकि सारा, सारा जो दुख है ना वो मैं और मेरेपन की वजह से है। और अगर आप ध्यान से देखें तो हमारा, अ, कुछ भी है ही नहीं ना। हम कुछ लेके आए थे यहाँ पे, पहले बर्थ में कुछ लेके आए थे नहीं। तो बाबा कहते हैं ना, इच्छा मात्रम अविद्या। तो कभी-कभी लगता है इच्छा मात्रम अविद्या कैसे अभ्यास करेंगे, तो अनुभव करो। अच्छा मुझे आप ये बताइए, कोई भी आत्मा शरीर छोड़ती है तो हमें कहती है कि मुझे कुछ थोड़ा यात्रा फूड दे दो, जर्नी फूड।
कोई भी आत्मा ऐसे कहती है कि यार थोड़ा आगे की जर्नी के लिए फूड दे दो, थोड़ा पैसा दे दो, एक दो चेक दे दो,
नो।
नहीं।
नहीं।
तो ये प्रूफ है ना, ये प्रूफ है आत्मा को कुछ नहीं चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। ये इस स्थिति को बाबा इच्छा मात्रम अविद्या कहते हैं। माना जो भी कुछ चाहिए ना, जब हम ड्रामा में आते हैं ना, तब वो भी शरीर को चाहिए, पानी भी शरीर को चाहिए एक्चुअली। तो कभी आप देखना, आपको प्यास लगी है ऐसा अनुभव होता है, तो अगर आप अनुभव करेंगे ना कि मुझे पानी चाहिए, शरीर को चाहिए, तो ये डिटैचमेंट की वजह से आप लंबा चला पाएंगे उसको। पानी नहीं मिलेगा तो भी चलेगा थोड़े समय के लिए। मतलब, अ, आत्मा सच में आत्मा, दो चीज अगर आपको याद रहती है ना कि आत्मा को कोई कुछ कर नहीं सकता। डॉक्टर भी लास्ट में क्या कहते हैं, अभी भगवान के ऊपर छोड़ दो, वो भी ऑपरेशन करके आत्मा को निकाल नहीं सकता, उत-, उसकी ताकत नहीं है, वो अपने आप ही जानी चाहिए। इतना सारा एडवांसमेंट है तो ये एडवांसमेंट क्यों नहीं है कि भई अभी तो सभी आत्माएं दुखी हो रही है हॉस्पिटल में, तो सबका ऑपरेशन करके निकाल दो, बेस्ट सॉल्यूशन। क्योंकि आत्मा को कोई कुछ नहीं कर सकता, तो आत्मा को कोई कुछ कर नहीं सकता, और आत्मा को अपने अस्तित्व के लिए ड्रामा की जरूरत नहीं है, ये अच्छी तरह से समझो। Even golden age also you don't need, समझ में आया? गोल्डन एज भी हमें वास्तविकता में जरूरत नहीं है, ड्रामा है इसलिए प्ले कर रहे हैं, लेकिन वो जरूरत नहीं है। जैसे ही आपको ये अनुभव होने लगेगा ना कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, इवन ये ड्रामा भी एक्स्ट्रा है मेरे लिए, तब जाके आप सच में बेफिक्र बादशाह का अनुभव कर पाएंगे। और आपको सिक्योर, सारा खेल सिक्योरिटी का है, आप सिक्योर फील करेंगे। इसलिए बाबा कहता है ना, बस मैं और मेरा बाबा, ये एक ही चीज ऐसी है आत्मा और परमात्मा जिसको आप कहते हैं मेरा। तो, अ, अभी ये जो है ना, अ, स्लाइड, उसमें क्या दिखाया है, अ, हमें इसी स्मृति में रहना है कि मेरा कुछ नहीं है और मैं समय से परे एक दुनिया से यहाँ आया हूं, और क्योंकि यहाँ मेरा कुछ नहीं है तो मैं कुछ खो नहीं सकता, कुछ भी खो नहीं सकते हम, क्योंकि हमारा कुछ है नहीं और हम इमॉर्टल है, तो हमें कोई नुकसान नहीं कर सकता और सदा के लिए हमारा अस्तित्व रहता है। इसलिए तो ये एटर्नल ड्रामा कहते हैं, पूरा चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। हम आत्माओं को कुछ नहीं होता है, ठीक है, कभी सुख का पार्ट है, कभी दुख का पार्ट है, फिर वापस सुख का पार्ट, फिर दुख का पार्ट। तो ये जब अनुभव होने लगेगा ना कि देखो पिछले कल्प में भी हम यहाँ मिले थे, इसी तरह से अगले कल्प में भी मिलेंगे, ये चलता ही रहेगा और ये पार्ट है।
ठीक है, तो जब हम सिक्योर्ड फील, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, जब तक आप सिक्योर्ड फील नहीं करेंगे ना तब तक आपको संतुष्टता अनुभव नहीं हो सकती। ये जो स्लाइड है ना उसमें सारा सार है ज्ञान का। एक्चुअली कभी-कभी हमें लगता है ना कि सच्चा आपको, आप, मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूं, आपने अनुभव किया होगा इतना ज्ञान होते हुए भी सभी के लिए हमारा प्यार नहीं उत्पन्न होता है। किसने अनुभव किया? हम तो कहते हैं सबको प्यार करो, लेकिन हम कर नहीं पाते। अनुभव किया?
यस।
हाँ, क्यों ऐसा होता है? क्योंकि थॉट के लेवल पर कर लेंगे, रियल में नहीं कर पाएंगे। तो जिस आत्माओं के संपर्क में आने से आपको इनसिक्योरिटी फील होगी, वहां पर आपका प्यार उत्पन्न नहीं होगा, क्योंकि वो आपको इनसिक्योर फील करा रहे। और बाबा के साथ हमें क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि एक बाबा ही ऐसा है जो हमें सिक्योर फील कराता है।
So just a quick question. So they are making us insecure.
Uh, one second, let me just, uh, increase the volume. हाँ, या please, uh, ask again.
So what I'm saying is, are you saying that they are making us insecure, the other side? That's why we're not
या बेसिक, क्योंकि जो आत्माएं बॉडी कॉन्शियस में है वो इनसिक्योर्ड है, इसलिए तो बॉडी कॉन्शियस है। और वो जब, वो जब खुद इनसिक्योर्ड है, जब हम उनके संपर्क में आते हैं, अगर हम सोल कॉन्शियस नहीं रहते हैं तो हम उनके प्रभाव में आ जाएंगे। और जब देखो एक बहुत सिंपल चीज है, अगर आपको कुछ चाहिए नहीं है ना तभी आपका बिहेवियर फ्री होगा। तो आपने अनुभव, मैंने अनुभव किया कि अब इतना ज्ञान होते हुए भी कोई कोई आत्माओं के प्रति वो सच्चा प्यार उत्पन्न नहीं होता है, क्योंकि जब हम उनके संपर्क में आते हैं ना तो कुछ ना कुछ डराते हैं, कुछ इनसिक्योर फील कराते हैं, ऐसा होगा वैसा होगा। और इस जहां इनसिक्योरिटी है ना वहां पर ये जॉय, हैप्पीनेस, लव, शांति अनुभव नहीं हो सकती। और बाबा आप मुरली में देखो ना, वो बार बार एक ही चीज बोलता है, तुम चिंता मत करो, मैं बैठा हूं, मना एटर्नल हो, you are eternal soul, that's it, full stop. और जो भी आंखों से दिखाई देता है, कानों से सुनाई देता है, वो पार्ट है। तो बाबा देखो तो एक युक्ति देता है हमें, ये दुनिया को वर्थ नॉट ए पेनी ऐसे बोलता है। देखा क्या बोलता है? Worth not a penny. Penny जितनी भी वैल्यू नहीं है, कब्रिस्तान है। क्यों ऐसा बोलता है बाबा? ईगो जो होता है ना, ईगो, वो उसके लिए ये कब्रिस्तान नहीं है, उसके लिए मेन दुनिया है, उसका सारा प्रोग्रेस इस दुनिया में है। लेकिन जो ईगोलेस होता है उसकी दुनिया अलग होती है।
उसकी दुनिया अलग होती है। ठीक है, तो ये हुआ Actor जब सोल कॉन्शियस है तो उसके दिमाग में ये चलेगा, और जब बॉडी कॉन्शियस है तो अपने को रोल समझेंगे, my car, my job, my country, my house. और इसकी वजह से जब डिजायर, एक्चुअली डिजायर उत्पन्न क्यों होती है, हम अंदर से खाली होते हैं। आप कहते हैं अगर कि मुझे इस व्यक्ति से प्यार चाहिए, माना अंदर से आपको प्यार का अनुभव नहीं है, तो बाबा कहते हैं तुम तो हो ही प्रेम स्वरूप आत्मा। माना क्या, आपकी रचना ही वो है, आपको जरूरत नहीं है प्यार की। तो मैं प्रेम स्वरूप आत्मा हूँ, ये अभ्यास करते हैं ना, हम ये अभ्यास नहीं करते प्रेम स्वरूप आत्मा बनेंगे गोल्डन एज में। I am, I am, that is what my creation. तो डिजायर्स की वजह से क्या होता है, एक अनसर्टनटी होती है, एंजाइटी, वरी, स्ट्रेस, फियर, क्योंकि डिजायर जब फुलफिल नहीं होती है तो चिंता होती है, और जब बार बार डिजायर फुलफिल नहीं होती है तो डर लगता है। तो ये जो चार्ट है उसमें ये दिखाया है कि अगर डिजायर उत्पन्न करते हैं वही सारी जड़ है प्रॉब्लम की। अगर डिजायर अनसर्टन है तो ऊपर के चार चीजें आएगी। अगर डिजायर फुलफिल नहीं हुई, आपको पता है कि नहीं होगी, फॉर एग्जाम्पल आपको कोई बता दे आप लक्ष्मी नारायण बनने वाले नहीं है, एग्जाम्पल, ये भी एक डिजायर है। अगर आपको पता चल गया, बाबा ने बोल दिया कि आप लक्ष्मी नारायण नहीं बनेंगे, तो गुस्सा आएगा, इतनी मेहनत की और नहीं बनेंगे। तो डिजायर नहीं होनी चाहिए, नहीं तो क्या होता है, एंगर होगा, नॉट फुलफिल, फिर हेट्रेड होगा, जेलसी होगी, और दूसरे को मिलेगा तो जेलसी होगी क्योंकि हमें डिजायर फुलफिल नहीं कर पाए। फिर क्या होता है उसके बाद हम सेल्फ को ब्लेम करते हैं। जब डिजायर फुलफिल नहीं होती है ना तो हम कहते हैं मेरी बुद्धि ही ऐसी है, मेरा तो नसीब ही ऐसा है, तो लो सेल्फ एस्टीम होता है, फिर फ्रस्ट्रेशन आता है, और फिर सैडनेस आती है, दुख होता है, फिर डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो डिप्रेशन में जो लोग जाते हैं ना वो खुद को ब्लेम ज्यादा करते हैं मेरी वजह से। और एक्चुअली आपको एक सिंपल ट्रिक है, कभी काफी सारे लोग कहते हैं मेरी लाइफ ही ऐसी है, ये आपकी लाइफ नहीं है, ये तो स्टोरी की लाइफ है। आप समझे? फॉर एग्जाम्पल प्रीतेश है, प्रीतेश का जो पार्ट चल रहा है ना वो स्टोरी में है, वो मेरी लाइफ नहीं है, मेरी लाइफ तो ऊपर है ऐसे, ठीक है। तो
तो, तो, तो भाई जी, और ये जो आप ड्रामा में आता है, आपने भी कहा क्या, तो ड्रामा जो है खूब खूब रिपीट होता है, तो इसका क्या मतलब खूब रिपीट होता है?
ये हूबहू ना, जैसे तीन, तीन घंटे की फिल्म,
हाँ, तो किस लेवल तक ये हूबहू होता है? मतलब if I am सिक और if I am unhappy, then next life also I will be unhappy today also.
हाँ, पार्ट के लेवल पर,
So what is, what is, what does that mean?
yes, या सो बेसिकली जो पास्ट हुआ वो हो गया, आगे के लिए आपके पास ऑप्शन है, यू कैन प्रोग्राम। परंतु हूबहू रिपीट होना है माना जैसे तीन घंटे की फिल्म होती है तो जो सीन, जो सीन पहले घंटे में आया था वो दूसरी बार देखेंगे तो वही सीन आने ही वाला है।
ठीक है,
तो इसलिए तो हमें अभ्यास क्या करना है, चाहे अच्छा सीन हो बुरा सीन हो, मुझ आत्मा को कोई फर्क नहीं पड़ सकता, मैं तो इटर्नल हूं, ये अभ्यास करना है। तो नहीं तो क्या होगा, हमारी बुद्धि वापस उसी में रहेगी कि पांच हजार साल के बाद के भी यही सिचुएशन आने वाली है क्या, टेंशन हो जाएगी। आपको उसको डिटैच होकर देखना है कि ये जो सीन गई वो आएगी, लेकिन अभी आप डिटैचमेंट का अभ्यास कर रहे हैं ना, तो वो उसी तरह से, मतलब आपका जो पार्ट है वो फिक्स है, जो आंखों से दिखता है ना, कानों से सुनाई देता है, वो स्क्रिप्ट लिखी हुई है, उसको बदलने का प्रयत्न नहीं करना है। इनफैक्ट यहाँ पर तो हम ये भी समझते हैं कि गोल्डन एज में जाने की भी एक डिजायर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसमें भी आपको फिर डिजायर फुलफिल नहीं होगी तो बाबा अगर साक्षात्कार करा देगा कि आप नहीं बनेंगे तो आपको पूरा ज्ञान गुम हो जाएगा, आप इनसिक्योर फील करेंगे। इसलिए बाबा क्या कहते हैं, हर एक का अपना अपना पार्ट है और जिसका जैसा पार्ट है ना वैसा ही वो पुरुषार्थ भी करेगा, वो भी एक फिक्स पार्ट है।
तो भाई जी, तो भाई जी बाबा क्यों बाबा क्यों हमें स्वदर्शन चक्र का करने को फिराने को कहते हैं तो फिर?
ठीक है भैया। हाँ, तो स्वदर्शन चक्र माना क्या, यही आप इटर्नल सोल के बारे में आप अ, मंथन करो कि आप कौन हो। तो जैसे ही आपको ये आप, आप ट्राई करके देखना इस क्लास के बाद, जब आपको ये अनुभव हो जाएगा ना कि मुझ आत्मा को कोई कुछ कर नहीं सकता और मुझे इस ड्रामा से कुछ नहीं चाहिए, आप मुक्ति का अनुभव करेंगे। और ये मुक्ति तो हमारा मेन, हमारा गोल है ना वर्षे में, मुक्ति, जीवन मुक्ति। और बाबा तो कहते हैं एक सेकंड का खेल है, कभी-कभी लगता है कि इतने सारे सेकंड हो गए, तो एक सेकंड का खेल कैसे है, जिस सेकंड आपको ये अनुभव हुआ, मान लो कि आप एक मिनट मेडिटेशन करते हैं स्वदर्शन चक्र, अगर आप अच्छी तरह से स्वदर्शन चक्र घुमाते हैं डिटैच होकर, तो आप फ्री फील करेंगे कि मैं तो एक इस चक्कर में पार्ट बजाने आती हूँ। कभी-कभी पार्ट अच्छा होता है, कभी बुरा होता है, जो भी पार्ट है वो पार्ट है। तो स्वदर्शन चक्र जब हम घुमाते हैं तो ऑटोमेटिकली आप ड्रामा के संकल्प को बंद करते हैं। जो एक चीज समझने की है, जो चीज फिक्स है उसको अगर आप बदलने का प्रयत्न करेंगे वो होगा नहीं, डिजायर फुलफिल नहीं होगी, और इसकी वजह से क्या होगा, आपको टेंशन होगी। यही तो दिखाया है इस स्लाइड में। तो डिजायर नहीं क्रिएट करना है किसके लिए, पार्ट के लिए। जो पार्ट मिले ठीक है, Actor को अच्छा बनाना है, Actor should be free. और बाबा कहते हैं अंत समय आएगा, आपके सामने लोग आएंगे, एक सेकंड में आपको मुक्त करना पड़ेगा। तो आप कब कर पाएंगे? जब, जब आप आपने खुद अनुभव किया है कि ये तो पार्ट है, पार्ट को वैल्यू नहीं देनी है ज्यादा, वैल्यू किसको देनी है? सोल को। तो बाबा हमेशा सेपरेशन करते हैं सोल और बॉडी का, सोल और पार्ट का। आप पूरी मुरली में देखना बाबा कॉन्ट्रास्ट ही दिखाते हैं। तो ये कॉन्ट्रास्ट अगर हमें याद रहेगा तो हम फ्री होंगे, और फ्री होंगे तो हम अच्छा पार्ट प्ले करेंगे।
ठीक है, क्लियर? तो अभी आ, समय हो रहा है।
Just a quick question. Sorry, just a quick question. The go to the previous, this slide here.
हाँ हाँ
ये जो slide है, uh, if a person goes through this, right?
हाँ
These, uh, you know, since COVID has hit, a lot of people go through depression. Some people, you know, uh, like you said, desires, you know, who are tired in life, कि मैं जितना भी करूँ कुछ होता नहीं है, you know, uh, you know, where, where is my life heading, right?
hmm hmm या हम्म
So how do we get out of, I like you said, we are just playing a role, right?
या hmm
Our art, playing the role. It's still, um, I'm still, I think I'm still seeing some gaps.
या या या
So how do we, how can a person get out of the situation?
Yes. तो एक्चुअली इसके लिए फोर स्टेप्स है। तो नॉर्मली हम जब भी मेडिटेशन करते हैं तो जैसे फॉर एग्जांपल हम मेडिटेशन में बैठेंगे तो हम हम नाम के ही भान में होते हैं। ये क्लियर है?
Sorry.
Is it clear? Okay, I will answer in English. Uh, is it clear that uh, uh, normally whenever we are uh, sitting for meditation or something, we are in name consciousness,
Name consciousness, yes.
right? So first step is, uh, that's why first step is see the soul at the center of forehead.
Mm-hmm.
So first step में क्या होता है, we are ego based only. Ego means name consciousness.
Ego based.
क्योंकि हम बहुत जन्मों से with by many birth we are in that consciousness, our default consciousness is body consciousness.
Mm.
So first step is you see the soul, experience the soul at the center of forehead.
Mm-hmm.
And the second step is now this soul is watching Pritesh. In the first step, Pritesh is watching the soul. आपको समझ में आया? You understood?
Yeah.
Uh, in the first step, it is always Pritesh, because uh, default consciousness is Pritesh only. Everybody calls me Pritesh only.
Yeah, the I, yeah.
Yeah, I. So actually that I has to be shifted.
Mm-hmm.
Okay. And Baba never uses I word in the Avyakta Murli. You find any more Avyakta Murli, he always says Bap Dada, because I is creating that problem. So here, normal our I is Pritesh. So all the desires or this uh, trauma, depression somebody is going through is because of that wrong identity.
Wrong identity. Okay.
Yeah. So what Baba is teaching us, consider yourself as a soul. So first step, Pritesh watching the soul. Second step, you switch over now.
Mm-hmm.
Now experience that you are point of light and watching this Pritesh.
Hmm.
Now, while you are in the second step, you are already detached from your part.
Okay.
And that's how you, you, uh, save yourself from the emotions of the part. Because sometimes the part is like that, where, uh, emotions will be negative.
Mm-hmm.
What we are trying to do, separate the soul from the part, and that's how you are not affected by the energy of the part.
Mm-hmm.
So in the second step, uh, I will share that steps actually with, uh, Sister Rupali. She will share. So, uh, once, uh, so that is a very important step. If somebody is not doing this step correctly, switching over, then whole effort will be ego based. Actually, ego will increase and the fear will increase, even in the meditation also.
Right.
So that is why in every Murli, Baba says, consider yourself as a soul. That means switch over. Now, our body consciousness is so powerful, we have to practice this every half an hour, whenever we get time. And the moment you are in the second step, now you watch your part as a detached observer. And the third step, third step, uh, recently one girl was, uh, coming for counseling. She used to always use this word, but my life is like that. My story is like that. And the secret here is, it's not your story. It is drama story.
Mm.
That means Pritesh is a part. So that is a different story in the drama. It's not my story. My story is in the soul world.
Mm.
So our mistake is whatever is visible. So in the third step, once you are soul conscious, now this point of light, watching whole physical world as a physical world, not a real world. That means it's drama, it's a story.
Mm-hmm.
And it's my experience in last 2 years that full stop in 1 second can only happen with the point of drama. It's fixed drama, so that's it. And in the third step, once you are, uh, as a soul watching the drama as a drama, uh, it's not real actually. It's all fiction, you know, it's all fiction. If you see any film, at the start of the, uh, screen, first screen, they mention all the characters are fictitious. What does it mean? It's not real.
Okay.
But ego, ego within us says it's not fiction. Somebody is telling something wrong to you. It's not fiction. It's real. So we get angry.
Mm-hmm.
So actually, why Baba is able to, uh, basically remain free in, in spite of many things are going on in the world, because he knows the script, he knows the golden age is coming, and he knows that finally all the children are safe.
Actually, no, see, that's our basic uh, identity, na? No one dies, right?
Hmm.
Kabhi kabhi, uh, in sometimes in the Murli, na, Baba says that uh, uh, this line comes actually, that uh, fir sab mar jayenge. So that, that point you should remember, no, nobody will die.
Hmm.
And that's how we are creating the, see, when uh, earthquake happens, if we also experience it's wrong, we also experience that, you know, uh, oh, that should not have happened, then what vibration we are sending to the souls who left the body? Actually, when such events happen, you, you yourself experience that nothing happens to soul. And your experience will transmit to that souls, which will make them feeling free in the liberation kind of experience.
Hmm.
That's how we serve actually through mind.
Okay.
Uh, does that answer? So in the third step, we see drama as drama. And once we are able to full stop the thoughts of the drama, now you go beyond the drama and put your mind in the soul world and get experience of that. So how the consciousness will shift? More you stay in the soul world, like how your, like some of you might be migrated from India to America, how your consciousness got shifted, more you stayed in that environment, right? Same here, Baba is doing that thing. That's why he is telling, remember me and property. So actually speaking, according to my understanding, it is not the property of golden age. Golden age is the reflection of the eternal property we have. So as the consciousness, so will be the golden age. So we should not worry about the part in golden age. We should be worried about experiencing freedom from the part right now. More you experience freedom while playing the part, more you get a higher part. So in the first step, we go beyond the drama and try to focus there and get that vibration. And that's why Baba says eight hours of uh, yoga, eight hours of remembrance, because more you stay there, more that environment will emerge within you. And then you will not be affected by whatever is physical world uh, going on.
Hmm.
And that's how your background or consciousness will shift. Actually, it's a game of shift of consciousness, side A, side B. Okay, so I hope uh, it answered your question, sister.
Yes, thank you.
Yeah, so thank you so much. Uh, thank you everyone for participating. Yes, Sister Rupali, over to you.
Thank thank you so much, thank you so much brother. बहुत सारे, वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चंस भी होंगे, हम जरूर आगे और सेशन करना चाहेंगे आपके साथ, आपकी Availability के अनुसार।
Sure.
और यस, बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर भी मिले हैं और deep understanding of, uh, drama. Thank you हम सभी की ओर से, हमारे Anubhuti Retreat Center के दीदी हेमा दीदी, वैशाली दीदी और हम सभी की ओर से दिल से thank you. Om Shanti.
Thank you Baba, thank you. Om Shanti.